Hello my dear students, welcome back to Magnet Brains. This is Saloni Pandey. So chapter 2 आपकी 11th psychology का हम पढ़ रहे थे, that is methods of enquiry in psychology. And आज के हमारे इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे about the nature of psychological data. So जो ये आपका Chapter नंबर 2 है, जैसा कि अभी तक हमने हमारे प्रीवियस लेक्चर्स में जो भी पढ़ा Chapter 2 से रिलेटेड, तो उसमें हमने क्या सारी चीजें देखी कि किस तरह से Psychology में रिसर्च जो है वो की जाती है, किस तरह से जो है किसी भी साइकोलॉजिकल फिनोमिना को स्टडी किया जाता है, जिसे कि हम क्या कहते हैं, psychological enquiry. तो इस Chapter का एक इंट्रोडक्शन हमने देखा, साथ ही साथ में हमने ये भी देखा कि किस तरह से जो है psychological enquiry या साइंटिफिक रिसर्च की जाती है, उसमें कौन-कौन सी स्टेप्स इंक्लूडेड होती हैं। साथ ही साथ में what are the alternative paradigm of research, ये हमने डिस्कस किया। और जब एक साइकोलॉजिस्ट Enquiry करता है या रिसर्च करता है तो उसके क्या सारे गोल्स होते हैं, ये सब कुछ हमने डिटेल में डिस्कस किया। सो, थोड़ा सा जो भी हमने पहले पढ़ा है उसको हम रिकॉल करेंगे, तब आपको आज का ये लेक्चर जो है वो समझ में आएगा, जो कि बेस्ड है आपके साइकोलॉजिकल डेटा के ऊपर। आपने डेटा के बारे में पढ़ा कि जब भी Psychology में हम रिसर्च करते हैं, देखो सबसे पहले तो हम Psychology में क्या पढ़ते हैं, it is the study of mind, human experiences, human behaviour, in short mental processes, experience और बिहेवियर को हम स्टडी करते हैं। ठीक है, इससे रिलेटेड जो भी सारी चीजें होती हैं, जो भी सारे साइकोलॉजिकल फिनोमिनाज होते हैं, चाहे ऑब्जेक्टिव हो या चाहे सब्जेक्टिव हो, हम हर एक तरह से उनको जो है स्टडी किया करते हैं। क्लियर है, इतना आया समझ में? अब जब भी हम किसी चीज के ऊपर स्टडी करते हैं या रिसर्च करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हम ह्यूमन बिहेवियर के ऊपर रिसर्च कर रहे हैं, तो सबसे पहले हमको एक प्रॉब्लम ढूंढनी होगी। सबसे पहले हमारा काम क्या होगा, स्टेप क्या होगी हमारी रिसर्च में कि कंसेप्चुअलाइजिंग अ प्रॉब्लम। क्या एक प्रॉब्लम है जिसके लिए हम रिसर्च कर रहे हैं, कोई टॉपिक, कोई थीम आपको ढूंढनी पड़ेगी। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल जब हमने प्रीवियस लेक्चर में इस एक चीज को डिस्कस किया था कि जो भी चिल्ड्रन होते हैं 10 टू 16 इयर्स की एज के बीच में, उनके बीच में हमको एंगर इश्यूज देखने को मिलते हैं, यानी कि वो जो है बहुत जल्दी गुस्सा करने लग जाते हैं, बहुत जल्दी चिड़चिड़े हो जाते हैं। तो उसके ऊपर जैसे सपोज फॉर एग्जांपल हम रिसर्च कर रहे हैं, अब रिसर्च करने की सेकंड स्टेप क्या होती है, कलेक्शन ऑफ डेटा। अब जब हम डेटा को कलेक्ट करते हैं तो उसमें हमको क्या सारी चीजें ध्यान में रखनी होती है। कलेक्शन ऑफ डेटा क्या है, it is just a blueprint कि जहां पर आप किस तरह से रिसर्च करने वाले हो उसका एक ब्लूप्रिंट होता है, your collection of data. और कलेक्शन ऑफ डेटा में आपकी 4 स्टेप्स इन्वॉल्व होती हैं। सबसे पहले कौन सी स्टेप होती है कि आपको सबसे पहले तो आपके क्या पार्टिसिपेंट होंगे जब आप रिसर्च करोगे वो आपको पता करना है। तो सबसे पहले हमको पार्टिसिपेंट चाहिए जिससे हम डेटा कलेक्ट करेंगे। तो जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में पढ़ाया था कि जो हम एंगर इश्यूज की बात करें, ठीक है, मैं यहाँ पर मेरा टॉपिक लिख लेती हूँ या मेरा रिसर्च का टाइटल लिख लेती हूँ। मेरा रिसर्च किस एक चीज पर मैं रिसर्च करने वाली हूँ, so anger issues in children बिटवीन, ये बिटवीन को शॉर्ट में लिख देती हूँ, ठीक है, बिटवीन 10 टू 16 एज, इस एज के बीच में जितने भी बच्चे हैं उनके बीच में एंगर इश्यूज हैं। तो सबसे पहले जब मैं डेटा कलेक्ट करूंगी तो मुझे क्या देखना है, मेरे पार्टिसिपेंट कौन होंगे। तो यहाँ पर मैं डेटा किसके थ्रू कलेक्ट करने वाली हूँ, चिल्ड्रन के थ्रू जो 10 टू 16 एज में है। सेकेंडली मैं कौन सी मेथड यहाँ पर यूज करने वाली हूँ डेटा को कलेक्ट करने के लिए, तो लाइक फॉर एग्जाम्पल मैं ऑब्जर्वेशनल मेथड को यूज कर रही हूँ। कौन सी मेथड को, ऑब्जर्वेशनल मेथड को मैं यूज कर रही हूँ। Then मेरा टूल क्या होने वाला है, कौन कौन से टूल यूज करके जो है मैं ये डेटा को कलेक्ट करूंगी। तो फॉर एग्जांपल मैंने ऑब्जर्वेशन स्केड्यूल बनाया है, ठीक है। ये सारे नाम अभी हमने पढ़े थे, इनके बारे में आपको डिटेल में नहीं पढ़ा पता, बट हम आगे उसको पढ़ेंगे। तो मैं जो है यहाँ पर ऑब्जर्वेशन स्केड्यूल बनाऊंगी या इंटरव्यू करूंगी या क्वेश्चनायर फिल करवाऊंगी और उसके थ्रू जो है मैं डेटा कलेक्ट करने वाली हूँ। एंड लास्ट मेरा क्या प्रोसेस होगा, किस प्रोसेस के थ्रू जो है मैं इस पूरे जो भी मेरे पास में डेटा आया है कैसे मैं रिसर्च करूंगी, ये सारी चीजें। अब ये इस तरह से जो है मेरा डेटा कलेक्ट होगा। जब डेटा मेरे पास में आ जाएगा फिर उसके बाद में मैं उसको एनालाइज करूंगी और फाइनली जो भी मैंने हाइपोथेसिस बनाया था उसके कंक्लूजन पर मैं पहुंचूंगी। अब ये सारा कुछ जो मैंने बोला हाइपोथेसिस, कंक्लूजन, एनालिसिस, ये सब कुछ हम पढ़, पढ़ चुके हैं। हमारा जो प्रीवियस लेक्चर था जिसके अंदर हमने डिस्कस किया स्टेप्स इन कलेक्टिंग डेटा या स्टेप्स इन साइंटिफिक रिसर्च, इस तरीके से जो हमारा टॉपिक था उसके अंदर हमने ये सारी चीजों को डिटेल में डिस्कस किया था, जब हमने देखा था कि डेटा एग्जैक्टली कलेक्ट कैसे किया जाता है और डेटा की कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंस है जब हम रिसर्च करें। मान लो आप रिसर्च कर रहे हो पर आपको डेटा ही नहीं मिला तो फिर आपके रिसर्च पर आप मतलब आप क्या उस रिसर्च को कर पाओगे? ऑब्वियसली नहीं कर पाओगे। कब कर पाओगे? जब आपके पास में डेटा होगा। तो ये होती है डेटा की इंपॉर्टेंस आपके Psychology के अंदर या psychological enquiry के अंदर। अब हम बात कर रहे हैं nature of psychological data की, कि Psychology का जो डेटा होता है या जब हम Psychology में इंक्वायरी कर रहे हैं या रिसर्च कर रहे हैं तब हमारे पास में जो डेटा होता है वो किस तरह का होता है या उसके अंदर क्या सारी चीजों को ध्यान में रखना चाहिए जब हम डेटा को कलेक्ट करते हैं। आया समझ में? तो ये जो इतनी सारी कहानी मैंने अभी आपको बताई ये सब कुछ क्यों इंपॉर्टेंट थी, ताकि आप अभी नेक्स्ट ये जो हमारा लेक्चर चल रहा है ना इसको समझ पाओ। तो देखो अब आप जो है Psychology में डेटा जो कलेक्ट करते हो वो बाकी दूसरी साइंसेज में जो डेटा कलेक्ट किया जाता है उससे डिफरेंट होता है। क्लियर है? आया समझ में कि Psychology में जो डेटा होता है वो डिफरेंट होता है as compare to other sciences. अगर आप किसी और सब्जेक्ट में, किसी और डिसिप्लिन में, लाइक फॉर एग्जांपल आप बायोलॉजी में या आप सोशियोलॉजी में, अगर आप इन सारी चीजों में डेटा कलेक्ट करोगे तो ऑब्वियसली वो अलग होगा। बट अभी आप बात कर रहे हो Psychology की। Psychology आप अच्छे से जानते हो, है ना, Chapter 1 में बहुत अच्छे से हमने पढ़ा है। और देखो एक और चीज बता दूं, अगर किसी ने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है रिलेटेड टू चैप्टर, मतलब ये पहली बार मेरा लेक्चर देख रहे हो, तो प्रीवियस लेक्चर्स को भी जल्दी जल्दी पढ़ लो, सारे कॉन्सेप्ट जो हैं वो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगे, सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। ठीक है, Chapter 1 भी हमने कंप्लीट कर लिया था और Chapter 2 भी हम स्टार्ट कर चुके हैं। तो अब देखो, अब यहाँ पर आ जाते हैं। So psychologist collect a variety of information from different sources employing diverse methods. अब जब जो दूसरी साइंसेस में डेटा होता है उसका प्रोसेस बिल्कुल अलग होता है, लेकिन जब हम Psychology में डेटा को कलेक्ट करते हैं तो हम उसमें बहुत सारी मेथड्स को यूज करते हैं, साथ ही साथ में हम बहुत सारी इंफॉर्मेशन यूज करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज के थ्रू, डिफरेंट मेथड्स के थ्रू हम डेटा को कलेक्ट करते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हमने देखा कि हमारे पार्टिसिपेंट अलग हो सकते हैं, चिल्ड्रन हो सकते हैं, एडल्ट्स हो सकते हैं, एडोलेसेंट्स हो सकते हैं, टीचर्स हो सकते हैं, स्टूडेंट्स हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है। मतलब हमारे पास में बहुत ज्यादा वैरायटी ऑफ सोर्सेज हैं। इसके बाद में मेथड्स हैं, तो आप ऑब्जर्वेशन के थ्रू आप जो है डेटा कलेक्ट कर सकते हो, आप एक्सपेरिमेंट करके डेटा कलेक्ट कर सकते हो, आप केस स्टडी के थ्रू डेटा कलेक्ट कर सकते हो, ढेर सारी मेथड्स हैं आपके पास में। टूल्स भी आपके पास में उतने ही सारे हैं। आप किसी का इंटरव्यू ले रहे हो, फॉर एग्जाम्पल आप किसी का इंटरव्यू ले रहे हो या कोई आपका इंटरव्यू ले रहा है, तो जब वो आपसे क्वेश्चंस पूछेगा, आप उसको आंसर बताओगे, तो उसके पास में आपसे रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिलेगी। वो डेटा ऑब्जर्वेशन के थ्रू भी किया जा सकता है। हम किसी को ऑब्जर्व करें और हमने अपने अपने पैरामीटर्स को सेट किया और फिर उसके बाद में हम डेटा को कलेक्ट करें, तो वो सारी चीजें हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली हमारे पास में बहुत सारी टूल्स हैं, बहुत सारे मेथड्स हैं, बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स हैं, तो different different sources, different different variety of information के थ्रू Psychology का डेटा जो होता है वो कलेक्ट किया जाता है। ये क्लियर हुआ, आया समझ में कि क्यों हम बोल रहे हैं कि Psychology का जो डेटा होता है वो दूसरी साइंसेस से बहुत डिफरेंट होता है, क्योंकि यहाँ हम variety of information different sources से और डिफरेंट मेथड्स के थ्रू कलेक्ट कर रहे हैं। Next, the information also called data. अब इन सारी चीजों के थ्रू जो भी मेथड आप लगा रहे हो, जो भी टूल आप लगा रहे हो, जो भी सॉरी इंफॉर्मेशन आपके पास में आ रही है, उस इंफॉर्मेशन को जिसे हम डेटा बोलते हैं। डेटा मतलब आपके पास में जो पूरी एज अ होल इंफॉर्मेशन आई है उसे बोला जाता है, सिंगुलर फॉर्म में उसको डेटम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डेटम कहा जाता है। बट जब हमारे पास में एक लार्ज इंफॉर्मेशन होती है बहुत सारे सोर्सेज के थ्रू और जब हम उसको पूरा कंपाइल करते हैं तो वो आपका डेटा हो जाता है। ओके, क्या हो जाता है? आपका डेटा हो जाता है। सो ये जो इंफॉर्मेशन होती है that is related to individuals covert and overt behaviour, their subjective experiences and mental processes. अब Psychology क्या है? Psychology क्या है? स्टडी ऑफ माइंड और सोल। और फिर उसके बाद में इसके अंदर क्या सारी चीजें ऐड हुई? मेंटल प्रोसेसेस, ह्यूमन एक्सपीरियंसेस और ह्यूमन बिहेवियर। ओके, देखो यहां पर समझो इस एक चीज को कि Psychology में हम क्या स्टडी करते हैं। बेसिकली Psychology जो है आपका ये तीन चीजों से रिलेटेड है, मेंटल प्रोसेसेस, ह्यूमन के अपने एक्सपीरियंसेस और ह्यूमन का बिहेवियर। अब मेंटल प्रोसेसेस में हम किसको स्टडी करते हैं? माइंड को स्टडी करते हैं। किसको स्टडी करते हैं? माइंड को। और जब हम एक्सपीरियंसेस की बात करते हैं तो जैसे कि हमने पढ़ा हुआ है कि एक्सपीरियंसेस क्या होते हैं? सब्जेक्टिव होते हैं। क्या होते हैं? सब्जेक्टिव होते हैं नेचर में। सब्जेक्टिव का मतलब ये कि जो भी एक्सपीरियंस किसी पर्सन ने किया है उसको फील बस वही इंसान कर सकता है। जैसे मैंने आपको कुछ बहुत सारे एग्जांपल्स भी दिए थे कि मान लो आपका फ्रेंड दूर चला गया है आपसे, तो उसके जाने का जो दुख है, जो आपको बुरा लग रहा है, वो सिर्फ आप ही फील कर सकते हो, कोई और फील नहीं कर सकता उस एक चीज को। तो इस तरह से एक्सपीरियंसेस सब्जेक्टिव होते हैं। ह्यूमन का जो बिहेवियर होता है वो ओवर्ट होता है और कोवर्ट होता है।
ओवर्ट का मतलब क्या? जो ओपन बिहेवियर जिसे देखा जा सकता है, और कोवर्ट बिहेवियर जिसे हम देख नहीं सकते हैं बट स्टिल हमें पता है कि किसी तरह का कोई रिएक्शन, कोई रिस्पॉन्स जो है वो आ रहा है, इंटरनली चेंजेस जो है वो हो रहे हैं। तो इस तरह से आपके माइंड, आपके सब्जेक्टिव एक्सपीरियंसेस को, आपके ओवर्ट एंड कोवर्ट बिहेवियर को Psychology के अंदर क्या किया जाता है, स्टडी किया जाता है, या इन शॉर्ट उसके ऊपर रिसर्च की जाती है। और जब हम रिसर्च करेंगे तो इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन तो हमको चाहिए ही है, और इंफॉर्मेशन क्या है आपका? डेटा। आया समझ में? ये हुआ क्लियर। सो बेसिकली जो इंफॉर्मेशन हमारे पास में आती है वो इन्हीं सारी चीजों से रिलेटेड होती है, और ये इंफॉर्मेशन जिसे हम डेटा कह रहे हैं, तो इसी डेटा के थ्रू हम Psychology में Enquiry या रिसर्च जो है वो कर पाते हैं। Psychology में Enquiry या फिर साइकोलॉजिकल रिसर्च जो है वो हम कर पाते हैं, वो तभी पॉसिबल हो पाती है। क्लियर है? ये भी आया यहाँ तक समझ में? I hope इतने में भी कोई डाउट नहीं होगा अब जितना भी अभी तक मैंने बताया आपको। सो बेसिकली जो सबसे मेन चीज जो अभी यहाँ पर ध्यान में रखो वो क्या है कि psychological data दूसरे डेटा से अलग होता है। अब मान लो आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि psychological data दूसरे साइंसेस के डेटा से अलग क्यों होता है, तो क्या आंसर होगा आपका? क्या बताओगे उसमें? बताओ मुझे, जल्दी से सोचो, जल्दी से बताओ, जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख दो, देखती हूँ मैं कितना फास्ट है मेरे स्टूडेंट्स। तो क्या बताओगे क्यों अलग होता है psychological data दूसरे डेटा से? इसलिए अलग होता है क्योंकि सबसे पहले तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन, बहुत सारी मेथड्स और बहुत सारे सोर्सेस के थ्रू हम इस डेटा को ऑब्टेन करते हैं। सबसे पहला पॉइंट ये। दूसरा पॉइंट ये कि हमारे पास में जो इंफॉर्मेशन होती है वो इंडिविजुअल के, वो एक इंडिविजुअल के ओवर्ट कोवर्ट बिहेवियर, उसके सब्जेक्टिव एक्सपीरियंसेस या उसके मेंटल प्रोसेसेस से रिलेटेड होती है, और इसमें हम ग्रुप की भी बात करते हैं। और चाहे हम डेटा कहीं से भी कलेक्ट करें, हमारे पास में सोर्सेज, हमारे पास में मेथड्स, हमारे पास में टूल्स, हमारे पास में पार्टिसिपेंट्स एंड नंबर ऑफ होते हैं। आया समझ में? ये हुआ क्लियर यहाँ से। अब जैसे मान लो एक एग्जांपल मैं आपको दूं कि मान लो आपको बायोलॉजिकल किसी तरह का कोई रिसर्च करना है, तो आप उसके सिर्फ और सिर्फ उस बायोलॉजिकल कंटेक्स्ट पर ही ध्यान दोगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको ये बता रही हूं कि जब आपको मान लो आपने बायो पढ़ा होगा या आपने साइंस पढ़ी, चलो फिजिक्स की बात करो, केमिस्ट्री, किसी भी चीज की बात करो, Psychology साइंस भी है, Psychology आर्ट भी है। जब हम बात करते हैं साइंस वगैरह में डेटा को कलेक्ट करने की, तो हमको जितनी मतलब इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड है बस, बस हम उतनी ही चीज़ पर ध्यान देते हैं। जैसे ये बिग बैंग थ्योरी है, यूनिवर्स से रिलेटेड है, तो बस उस एक चीज़ पर ध्यान दिया, उस एक थ्योरी पर ध्यान दिया और उसके बाद में हमने रिसर्च करना स्टार्ट कर दिया। लेकिन जब हम Psychology में रिसर्च करते हैं और जब हम Psychology में डेटा को कलेक्ट करते हैं, तो जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो ये एक्स पर्सन है, हम इसके ऊपर रिसर्च कर रहे हैं कि इस पर्सन को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है। एक एग्जाम्पल दे रही हूँ मैं आपको कि मान लो ये पर्सन बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है या ये पर्सन बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो चुका है, ठीक है, इस एक चीज़ पर हम बात करें। अब हम इस पर्सन के ऊपर रिसर्च कर रहे हैं, तो हम इसके स्ट्रेस के कारणों को जानने के लिए इसका पॉलिटिकल बैकग्राउंड, इसका इकोनॉमिक बैकग्राउंड, इसका सोशल बैकग्राउंड, इसका कल्चरल बैकग्राउंड, इसकी फैमिली, इसकी मैरिज, इसके बच्चे, हर एक चीज़ के ऊपर रिसर्च करेंगे। ये कहाँ पर काम करता है, ये किन लोगों के साथ में मिलता है, इसका किस एक तरीके का जो है मतलब सर्कल है, इन शॉर्ट इसका सोशल कंटेक्स्ट भी हम ध्यान में रखेंगे। तो हर एक चीज जो है यहाँ पर हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है। साथ ही साथ में ये किस तरह की इकोलॉजी में रहता है, जैसे फॉर एग्जांपल कहीं कहीं पर आपने देखा होगा ऐसा इन्वायरमेंट होता है, आसपास की ऐसी जगहें होती हैं जहाँ जाकर बहुत सुकून फील होता है, जहाँ जाकर बहुत अच्छा लगता है। जैसे एक एग्जाम्पल मैं आपको दूं, हम सबको, मतलब हम सभी का तो नहीं बोलूंगी मैं, but most of the people, हमको जो है ज्यादातर लोगों को किसी लेक साइड बैठना, शांत बैठना बहुत अच्छा लगता है। बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है, मतलब मुझे तो ऐसा लगता है और मैंने ऐसे बहुत लोगों को देखा है जिन्हें मतलब जब वो बहुत परेशान हो जाते हैं या जब वो बहुत ज़्यादा बिजी शेड्यूल में होते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है यार मैं चाहता हूँ बस कोई ऐसे बहुत सुंदर सी जगह हो, कोई लेक हो, या तो फिर कोई जो है मतलब जहाँ पर बहुत सारे पेड़ पौधे हों, मैं जस्ट वहाँ जाकर बैठ जाऊँ और बहुत शांत रहूँ, है ना। कभी कभी ऐसा लगता है ना, तो वो आपका जो एक एनवायरनमेंट होता है, जो एक फिजिकल एनवायरनमेंट होता है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर या इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे लाइफ में या हमारे मेंटल प्रोसेसेस में। तो सेम वे में आपका सोशल कंटेक्स्ट, आप किस एनवायरनमेंट में रहते हो, आपका पूरा बायोलॉजिकल कंपोजिशन किस एक तरीके का है, ये सारी चीज़ें एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। और इन सारी इंफॉर्मेशन को हम कलेक्ट करते हैं जब हम साइकोलॉजिकल रिसर्च करते हैं। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि Psychology का डेटा जो होता है वो दूसरी साइंसेस के डेटा से डिफरेंट होता है। तो ये जो सारे पॉइंट्स मैं आपको बताते हुए चल रही हूँ, ये सब नोट करते हुए चलो कि आपके पास में एक तरीके से आंसर भी बन जाएगा। मतलब मान लो क्वेश्चन आ भी जाता है कि साइकोलॉजिकल डेटा दूसरी साइंसेस के डेटा से एज कंपेयर्ड अलग क्यों होता है, तो उसके पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए। दूसरा, मान लो आपसे पूछ लिया जाए कि साइकोलॉजिकल डेटा का नेचर कैसा होता है, तो उसमें भी आपके वही पॉइंट्स आएंगे। तो दोनों में सेम ही पॉइंट्स है, थोड़ा सा बस अलग करके आपको लिखना है। तो पॉइंट्स को नोट डाउन कर लो। तो सबसे पहला पॉइंट ये जो मैंने आपको बताया ये हो गया, सेकंड पॉइंट ये हो गया, थर्ड जो अभी मैंने आपसे बोला कि जब हम दूसरी साइंसेज में डेटा को कलेक्ट करते हैं तो हम उस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन पर जाते हैं, बट जब हम Psychology में डेटा को कलेक्ट करते हैं तो हम उसके socio, cultural, political, economic, environmental हर एक कंटेक्स्ट को ध्यान में रखते हैं। क्लियर है? आइए भी यहाँ पर समझ में आंसर अपने अकॉर्डिंग फ्रेम कर सकते हो। नेक्स्ट है data form an important input in psychological enquiry. अब डेटा जो होता है वो psychological enquiry में या साइकोलॉजिकल रिसर्च में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है and they in fact approximate the reality to some extent and provide an opportunity to verify और फॉल्सिफाई our ideas, notions etcetera. याद करो हाइपोथेसिस पढ़ाया था प्रीवियस लेक्चर में। हाइपोथेसिस क्या होता है बताओ? हमने प्रीवियस लेक्चर में इस एक चीज को डिस्कस किया था कि हाइपोथेसिस जो है वो बनाया जाता है ना। What is this hypothesis basically? Hypothesis क्या है? एक tentative answer to the problem. जैसे मैंने आपसे कहा कि आप जिस भी चीज पर रिसर्च कर रहे होते हो, जो भी आपकी प्रॉब्लम होती है जिसके ऊपर आप रिसर्च कर रहे हो, जो भी टॉपिक है, जो भी थीम है, उसका एक टेंटेटिव आंसर देना, एक अंदाजा लगाना कि शायद इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन ये होगा। जैसे फॉर एग्जांपल जब हमने बात करी थी कि जो एंगर इश्यूज होते हैं बच्चों में जो 10 से 16 साल के बीच में होते हैं, वो उसके ऊपर अब हम रिसर्च कर रहे हैं। अब रिसर्च हम शुरू करेंगे, डेटा हम कलेक्ट करेंगे, बट उससे पहले हाइपोथेसिस बनाया जाता है। जैसे हमने एक हाइपोथेसिस बनाया था कि शायद बच्चे जो होते हैं वो टीवी के ऊपर बहुत ज्यादा वायलेंस देख रहे होते हैं, मतलब वो टीवी पर ऐसे एपिसोड्स देखते हैं जिसमें ज्यादा मार धाड़ काट पीट दिखाई जाती है, तो उस वायलेंस को देखने की वजह से कहीं ना कहीं उनके नेचर में भी वो चीज आ जाती है और वो बात बात पर बहुत ही जो है मतलब गुस्सा हो जाते हैं, चिड़चिड़ाने लग जाते हैं, अग्रेसिवनेस उनके नेचर के अंदर आ जाती है। ये हमने हाइपोथेसिस बनाई कि शायद ऐसा होता होगा कि बच्चे जो है वो ज्यादा टीवी पर टाइम स्पेंड कर रहे हैं वायलेंस को देखते हुए, तो उनके नेचर के अंदर अग्रेसिवनेस आ गई। That is your hypothesis. इस हाइपोथेसिस को प्रूफ करने के लिए हमारी पूरी रिसर्च चलती है और हम डेटा को कलेक्ट करते हैं। तो जब हम डेटा को कलेक्ट कर लेते हैं, जब हम उसको एनालाइज करते हैं, तब हमें पता चलता है कि हमने ये जो हाइपोथेसिस बनाया था ये सही है या ये गलत है, हम इसको वेरीफाई कर, मतलब ये वेरीफाई हो रहा है या ये गलत जो है प्रूफ हो रहा है। तो इसीलिए भी जो है मतलब Psychology में जो रिसर्च हम करते हैं उसमें डेटा की इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा होती है। यहाँ से जो हमारा हाइपोथेसिस होता है वो हमको रियलिटी से मिलवाता है कि एग्जैक्टली रियलिटी क्या है। तो जैसे हमने जो रिसर्च करी थी प्रीवियस लेक्चर में, हमने इस एक चीज को समझा था, तो हमने ये देखा कि आगे चल के अगर मान लो ऐसा रियलिटी में होता है कि ज्यादा बच्चे जो है वो टीवी पर टाइम स्पेंड करते हैं इसलिए उनको एग्रेशन हो रहा है, तो, तो हमारा हाइपोथेसिस सही हो गया, तो, तो हमारी रिसर्च कंप्लीट हो गई। लेकिन मान लो ऐसा नहीं होता था, बहुत कम बच्चे ऐसे थे जो टीवी पर वायलेंस देखते थे तो उनके नेचर में एग्रेसिवनेस आ गया था। बाकी जो दूसरे रीजंस थे वो कहीं ना कहीं पेरेंट्स की रोक टोक की वजह से या थोड़ा बहुत जो मतलब उनके अंदर जो चेंजेस आ रहे थे, जो टीन एज आ रही थी उसकी वजह से थे। तो हमारा हाइपोथेसिस नल हो गया, मतलब हमारा हाइपोथेसिस गलत प्रूफ हो गया। अब हम वापस से रिसर्च करेंगे। तो इसीलिए डेटा, और ये हाइपोथेसिस सही होगा या गलत होगा ये कब पता चलता है, जब हम डेटा को कलेक्ट कर लेते हैं। जब हमने डेटा कलेक्ट कर लिया, हमने पूरी रिसर्च कर ली, तब हमको ये चीज पता चलेगी। So it should be understood that data are not independent entities. अब ये उसी का सेकंड पॉइंट। अभी आपने फर्स्ट क्या सारी चीजें पढ़ी कि डेटा इंपॉर्टेंट है, हाइपोथेसिस जो होगा वेरीफाई होगा या फॉल्सिफाई होगा उसको प्रूव करने में हमारी हेल्प करता है। सेकेंडली हमारा जो डेटा होता है वो इंडिपेंडेंट एंटिटी नहीं है, मतलब कि जो है वो सिर्फ मतलब आपने डेटा कलेक्ट किया एक ही सोर्स से आपको मिल गया, ऐसा तो होता ही नहीं है। और दूसरी चीज वो इंडिपेंडेंट भी नहीं है। अब कैसे नहीं है इसको देखो। So they are located in a context and are tied to the method and theory that govern the process of data collection. Like in other words, data are not independent of the physical और social context, the person involved and the time when the behaviour occurs. We behave differently when alone than in a group और at a home and in office. तो देखो अब यहाँ पर क्या सारी चीज कही जा रही है कि डेटा इंडिपेंडेंट नहीं है। अगर जैसे मैंने अभी आपको जो थोड़ी देर पहले बताया कि हम जब डेटा कलेक्ट करते हैं तो हम उस डेटा में उसके सोशल कंटेक्स्ट, उसके साथ ही साथ में फिजिकल कंटेक्स्ट, उसके बिहेवियर, इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हैं। जैसे मैंने आपसे कहा कि एक्स पर्सन है वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो चुका है, तो रिसर्च तो हम उस इंडिविजुअल के बिहेवियर पर कर रहे हैं, बट उस इंडिविजुअल का बिहेवियर कौन सी कंडीशंस में, कौन से सर्कमस्टांसेस में स्ट्रेस में आ जाता है या डिप्रेस्ड हो जाता है, इसे जानने के लिए हमें उसके सोशल, उसके फिजिकल, उसके बिहेवियर, हर एक कंटेक्स्ट को ध्यान में रखना होगा। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कोई एक स्टूडेंट है, मान लो आप ही हो, आपका एग्जांपल ले लेते हैं। अब आप जो है बहुत ही ज्यादा जो है मतलब स्ट्रेस में रहते हो, बहुत ही ज्यादा डिप्रेस्ड रहते हो। अब मुझे आपके ऊपर रिसर्च करनी कि आप ऐसे क्यों रहते हो, मैं कौन हूं, मैं रिसर्चर हूं, तो मैं सबसे पहले देखूंगी कि आप कौन सी कंडीशंस में स्ट्रेस या डिप्रेशन फील करते हो, पहले आपकी लाइफ जो है वो किस तरह की रहती है, आप कौन से टाइम से डिप्रेशन में आए हो और आज आप डिप्रेशन में हो तो क्या आप अपनी फैमिली की वजह से हो, आप अपने पर्सनल इश्यूज की वजह से हो, या आपकी सोसाइटी में किसी तरह से आपको कोई बुली किया जाता है, या आपका जो एनवायरनमेंट है, हर एक चीज, हर एक चीज यहाँ पर मैटर करती है। तो इसीलिए हम ये बोलें कि वो पर्सन स्ट्रेस में तो सिर्फ और सिर्फ उसकी रीजन की वजह से है और हम उसी के ऊपर रिसर्च करें, so that is not possible. फिर हमको शायद सही चीज पर या सही कंक्लूजन पर हम नहीं पहुंच पाएंगे। तो अगर हमको सही कंक्लूजन पर पहुंचना है, हमारी रिसर्च में हमको सक्सेसफुल होना है, तो हमको हर एक जो एंटिटी है उसको ध्यान में रखना होगा। इंडिपेंडेंट एंटिटी डेटा नहीं होता है। आया समझ में, हुआ क्लियर ये एक चीज। सो, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल जब भी हम अलग होते हैं, मतलब जब हम बिल्कुल अकेले होते हैं तब हमारा बिहेवियर अलग होता है, लेकिन जब हम अपने ग्रुप में हों, जब हम अपने ऑफिस में हों, तो कहीं ना कहीं हमारा बिहेवियर बहुत डिफरेंट होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप जब अपने पेरेंट्स के सामने, अपने टीचर्स के सामने होते हो तो कहीं ना कहीं थोड़े से नर्वस हो जाते हो, थोड़े से हेजिटेट हो जाते हो बोलने में। लेकिन वही सेम चीज़ आपको अपने फ्रेंड के सामने बोलनी हो तो आप बहुत ओपनली जो है हर एक चीज़ को एक्सप्रेस कर पाते हो। तो ऐसा क्यों हो पाता है? क्योंकि आप अपने फ्रेंड्स के साथ में कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा जो है मतलब कंफर्टेबल फील करते हो। ऐसा नहीं है कि आपके पेरेंट्स आपको कंफर्टेबल फील नहीं कराते, बट आपके जो फ्रेंड्स होते हैं ना वो आप ही की एज के होते हैं, अंडरस्टैंडिंग सेम होती है। आपके पेरेंट्स जो होते हैं वो कहीं ना कहीं आपकी बात, मतलब जो भी चीज़ आप बोलते हो उसमें आपको सही या गलत बताते हैं कि ये चीज़ अच्छी है या ये चीज़ बुरी है, तो आपको ऐसा करना चाहिए या आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। तो कभी कभी ऐसा भी होता है ना कि हमको वो पॉइंट ऑफ व्यू नहीं चाहिए, हम जस्ट अपनी बात बता रहे हैं। तो इसीलिए कहीं ना कहीं हम पेरेंट्स या टीचर्स के सामने बोलने में हेजिटेट होते हैं। लेकिन वही सेम चीज़ आपको अपने फ्रेंड के सामने बोलनी होगी, आपको अपने ग्रुप में बोलनी होगी, तो आप बहुत ईजिली बोल पाओगे। तो ये क्या हो रहा है ना, ये लोकेशन चेंज हो रही है, आप डिफरेंटली बिहेव कर रहे हो डिफरेंट कंडीशंस में, तो उन सभी डिफरेंट कंडीशंस को भी हम अपने डेटा के अंदर जो है एनालाइज करते हैं। तो इसीलिए अगर हम ये बोलें कि डेटा जो है वो इंडिपेंडेंट है सारी एंटिटीज से, सो ये पॉसिबल नहीं है, डेटा इंडिपेंडेंट नहीं होता। And you may have also not noticed that not all people behave in exactly the same manner in the same situation. ये भी आपने देखा होगा कि सभी लोग सेम सिचुएशन में सेम बिहेव नहीं करते हैं, डिफरेंट सिचुएशन में हम भी डिफरेंट हो जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो आप कहीं बाहर जा रहे हो, किसी फैमिली गैदरिंग में जा रहे हो, फंक्शन में जा रहे हो, तो शायद आप बहुत शांत रहोगे, ज्यादा किसी से बात नहीं करोगे। लेकिन वहीं अगर आप घर पर हो और आपके रिलेटिव्स वगैरह या आपके कजन्स आपके घर में आए, जो सेम कजन्स आपको उस पार्टी में भी मिले थे, बट आप वहां शायद इतना ओपन नहीं हो पाए, लेकिन जब वो घर में आए तो आप शायद उनके साथ में बहुत ज्यादा जो है इंजॉय करने लगे। तो कहीं ना कहीं आपकी क्या लोकेशन है, किस सिचुएशन में आप हो, क्या एक पूरा माइंडसेट है, वो सारी चीजें बहुत ज्यादा जो है मतलब आपको अफेक्ट करती हैं। तो इसीलिए सभी फैक्टर्स को हम हमारे डेटा के अंदर जब भी डेटा कलेक्ट करते हैं तो ध्यान में रखते हैं। ये बेसिक्स हैं सारे कि आप जब रिसर्च करोगे, जब आप डेटा को कलेक्ट करोगे तो आपको क्या सारी बातों को ध्यान में रखना है, तो ये बेसिक्स आपके क्लियर होने चाहिए। अभी आप ऐसे सोचो कि नहीं मेरे को तो कोई रिसर्च का टॉपिक मिल जाए और मैं रिसर्च करने बैठ जाऊं, तो आप तब तक नहीं कर सकते जब तक आपके बेसिक्स ही क्लियर ना हो। तो इसीलिए Psychology में जब भी आप रिसर्च करोगे, जब भी जैसे हमने स्टार्ट कहाँ से किया था कि Psychology जनरली बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में ऐसा रहता है कि मैं जानना चाहता हूँ लोग क्या सोचते हैं, लोग किस इस तरह से बिहेव करते हैं तो बिहेव ऐसे क्यों करते हैं, कुछ लोग बहुत इमोशनल क्यों होते हैं, कुछ लोग बहुत स्ट्रांग क्यों होते हैं, मैं इन सारी चीज़ों को जानना चाहता हूँ, इसलिए मैंने Psychology लिया। But this is not always the reason. और इसी के साथ साथ में अगर आपको इन चीज़ों को जानना है तो ऑब्वियसली आपको उनके ऊपर क्या करनी पड़ेगी, स्टडी करनी पड़ेगी, आपको psychological enquiry करनी होगी। और psychological enquiry कब कर सकते हो, जब उसके बारे में आपको पता होगा। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल आप किसी पर्सन के ऊपर psychological enquiry कर भी रहे हो तो आपको पहले उसके बारे में सारी चीजें पता होनी चाहिए, आपको उसके बेसिक्स पता होना चाहिए। तो ये हैं वो सारे बेसिक्स जो आपको ध्यान में रखने हैं। और जो मैं बोल रही हूँ बार बार नोट्स बनाओ नोट्स बनाओ, तो वो नोट्स जो है उसको बनाते हुए चलो। अब देखो the method of data collection, हम कौन कौन सी मेथड को यूज करके डेटा कलेक्ट करते हैं, जैसे सर्वे कर रहे हैं, इंटरव्यू कर रहे हैं, एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, एक्सेट्रा। इसके बाद में हमारे पास में जो रिस्पोंडेंट्स होते हैं, जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं, वो भी एन नंबर ऑफ होते हैं। हम किसी इंडिविजुअल से, किसी ग्रुप से, किसी छोटे इंसान से, किसी बड़े इंसान से, मेल से, फीमेल से, कोई रूरल एरिया में रह रहा है, कोई अर्बन एरिया में रह रहा है, किसी भी पर, पर्सन से हम जो है मतलब जो हमारी रिसर्च में सुटेबल बैठता हो, हम उससे डेटा कलेक्ट कर सकते हैं। तो ये हमारे नेचर और हमारे क्वालिटी ऑफ डेटा को भी अफेक्ट करता है। ऐसा नहीं है कि फॉर एग्जाम्पल मान लो आप कोई ऐसे जो है रिसर्च कर रहे हो जिसके ऊपर ऑब्जर्वेशनल मेथड ज्यादा अच्छे से काम करती है, बट उसमें मान लो आप इंटरव्यू करने लग जाओ तो शायद आपको डेटा उतने अच्छे से नहीं मिलेगा, आपकी क्वालिटी ऑफ डेटा उतनी अच्छी नहीं होगी। तो जब भी आप रिसर्च कर रहे हो ना, डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका जो डेटा होना चाहिए, पहली चीज तो वो वेग नहीं होना चाहिए, ऐसा डेटा ना हो कि आप कुछ भी कलेक्ट करके ले आए हो। और दूसरी चीज, आपके डेटा में क्वालिटी होनी चाहिए, आपका डेटा जो होना चाहिए वो बहुत अच्छा होना चाहिए, सुप्रीम होना चाहिए, तभी तो आप उसके अंदर रिसर्च कर रहे हो। तो आप कौन सी मेथड यूज करोगे, आपके रिस्पोंडेंट्स कौन होंगे, ये सारी चीजें इन्फ्लुएंस करते हैं डेटा की क्वालिटी को, डेटा के नेचर को। साथ ही साथ it is possible that when you interview a student, he or she may report behaving in a particular manner in a given situation, but when you go for actual observation you may find just the opposite of what she or he had reported. तो मतलब ये कहा जा रहा है, जब मैं अभी आपको बोल रही थी कि मान लो आप कोई रिसर्च कर रहे हो, ठीक है, आप किसी के ऊपर रिसर्च कर रहे हो और मान लो कोई स्टूडेंट है, ठीक है, आप स्टूडेंट के स्टडी हैबिट्स के ऊपर रिसर्च कर रहे हो कि एक स्टूडेंट जो है वो किस तरह से पढ़ाई करता है जब वो स्कूल से अपने घर चला जाता है, तो मान लो जब वो घर पर है तो उसका स्टडी हैबिट कैसा है, तो आपने स्टूडेंट से पूछा, आपने इंटरव्यू लिया, तो शायद हो सकता है वो आपको इंटरव्यू में इंटरव्यू में ये बताए कि हाँ मैं तो घर जाता हूँ, बस खाना खाता हूँ और दिन रात पढ़ता हूँ, बिल्कुल नहीं खेलता। मान लो उसने आपको इंटरव्यू में ये बता दिया, लेकिन जब आप एग्जैक्टली ऑब्जर्व करोगे तो आप तो ये देखोगे अरे ये बच्चा तो पहले घर जाता है, खाता पीता है, थोड़ी देर सो जाता है, टीवी देखता है, फिर थोड़े ही घंटे पढ़ता है, फिर खेलने चला जाता है और सो जाता है जाके खाना खा के। तो आप जब ऑब्जर्व करोगे तो आपको वो चीज अलग दिखेगी, लेकिन अगर आप उसको इंटरव्यू करोगे तो वो चीज आपको अलग दिखेगी। तो डिपेंड करता है कि आपको कैसा डेटा चाहिए है, आप कौन सी मेथड को यूज करोगे, ये डिपेंड करता है आप रिसर्च कैसी कर रहे हो। तो ये सारी चीजें भी बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं आपके डेटा के अंदर। Then another important feature of data is that it does not in itself speak about reality. Inferences have to be made from data. इसी के साथ में डेटा की एक और जो क्वालिटी होती है वो ये होती है कि डेटा खुद से नहीं बोलता। आपने डेटा कलेक्ट कर लिया, आपके पास में डेटा है, बट वो डेटा खुद से तो बोलने नहीं लगेगा कि हाँ मैं आप मैं आप रिसर्चर हो, आपने जो डेटा मुझे कलेक्ट किया है तो मेरे अंदर ये ये सारी चीजें हैं, वो तो खुद नहीं बोलेगा। आपको उसको इन्फ्रेंस करना होगा, आपको उस डेटा को एनालाइज करना होगा, आपको उस डेटा को पढ़ना होगा, समझना होगा, बहुत सारी चीजें उसके अंदर करनी होगी, तब जाके आपको वो डेटा एग्जैक्टली क्या है ये समझ में आएगा। डेटा क्या है यहाँ पर जो बार बार डेटा मैं बोल रही हूँ, that is the information जो आपने कलेक्ट करी है। And a researcher attaches meaning to the data by placing it in a proper context. And in psychology, different types of data or information are collected. और जो भी रिसर्चर होता है वो उसने जो भी डेटा कलेक्ट किया होता है उस डेटा को मीनिंग प्रोवाइड करना किसका काम होता है, रिसर्चर का ही काम होता है। जैसे मैंने जब आपको प्रीवियस लेक्चर के अंदर ये चीज एक्सप्लेन करी थी कि जो भी बच्चे होते हैं उनके अंदर एंगर इश्यूज वाली बात, तो हमने बाद में जब डेटा कलेक्ट किया, जब हमने सारी चीजों के ऊपर रिसर्च करी, तो हमको ये समझ में आया कि अगर हम ऐसा एक डायग्राम बनाएं और यहाँ पर हम एंगर इश्यूज को डिफाइन करें लाइक 5, 10, 15 एंड 20, और मान लो यहाँ पर हमारे पास में बच्चे हैं, बच्चे हैं 10 साल के, 11 साल के, 12 साल के, 13, 14, 15, 16 ऐसे करके। तो हमने ये एक चीज देखी कि जो 13 टू 16 इयर्स के बच्चे थे उनके बीच में सबसे ज्यादा एंगर इश्यूज देखने को मिले। इसके बाद हमने देखा 10 टू 11 इयर्स के जो थे उनके अंदर थोड़े बहुत देखने मिले, चिड़चिड़ापन था उनके अंदर। 12 टू जो आपके 11 12 के थे उनके अंदर थोड़ा ज्यादा था बट बहुत ज्यादा नहीं था। और 12 टू 13 इयर्स के जो बच्चे थे उनके बीच में एंगर इश्यूज थोड़े बहुत थे, लिमिटेड, मतलब बहुत ज्यादा नहीं थे, वो बहुत ज्यादा एक्सप्रेस नहीं कर पाते थे चीजों को। तो इस तरीके से जब हमको डेटा मिल, ये तो हमको डेटा मिल गया, अब ये डेटा खुद तो बोलेगा नहीं, ये तो मुझे समझना पड़ेगा ना कि इन बच्चों के अंदर अगर ज्यादा एंगर इश्यूज हैं तो उनके क्या सारे रीजंस हैं। तो जो रिसर्चर होता है वही डेटा को मीनिंग प्रोवाइड करता है। यह है समझ में कि डेटा कलेक्ट तो कर लिया, डेटा सारा मिल तो गया, उसको एनालाइज भी कर लिया, अब फाइनली उसको कंक्लूड करना ये किसका काम होता है, रिसर्चर का ही काम होता है। तो रिसर्चर ही उस डेटा में मीनिंग अटैच करता है। अब उसके लिए जो डेटा होता है वो बहुत सारी इंफॉर्मेशन Psychology में मतलब जो है अलग-अलग इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जाती है, और उसके बहुत सारे सोर्सेज भी होते हैं, मतलब आप इंफॉर्मेशन किस तरह की कलेक्ट करोगे, बहुत सारे टाइप्स ऑफ डेटा जो है कलेक्ट किए जाते हैं। जैसे यहाँ पर हम कुछ को अभी डिस्कस करेंगे, फोर टाइप्स को हम जो है यहाँ पर डिस्कस करेंगे। क्लियर है? इतना आया समझ में जो भी मैंने बताया कि किस तरह से Psychology में डेटा की जो है इंपॉर्टेंस है और नेचर क्या होता है डेटा का, वो दूसरे सो, जो सोशल साइंसेज होते हैं उनके डेटा से कैसे अलग होता है। तो इन पॉइंट्स को अभी हम क्या करेंगे, नोट डाउन भी करेंगे एट लास्ट, बट आपको भी अच्छे से ध्यान से समझना है। क्लियर है? यहाँ तक आया समझ में? अब देखो सबसे पहले आपका डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन। अब देखो डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन जो होती है वो हमारी पर्सनल इंफॉर्मेशन से रिलेटेड होती है, ठीक है। जैसे जब भी कोई साइकोलॉजिकल डेटा में हम डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन लेते हैं या psychological enquiry के अंदर हम डेमोग्राफिक डेटा को कलेक्ट करते हैं, तो उसके अंदर क्या सारी चीजें होती हैं, जैसे आपका नाम क्या है, आपकी क्या एज है, जेंडर, बर्थ ऑर्डर, आपके कितने भाई बहन हैं, आपकी एजुकेशन कितनी है, आप क्या काम करते हो, आपकी ऑक्यूपेशन क्या है, आप मैरिड हो या आप अनमैरिड हो, अगर आप मैरिड हो तो आपके कितने बच्चे हैं, आप किस लोकेलिटी में कहाँ पर आप रहते हो, आपका रिलीजन क्या है, आपके पेरेंट्स कितने ज़्यादा एजुकेटेड थे, उनकी क्या ऑक्यूपेशन थी, आपकी फैमिली की इनकम क्या है, टोटल ये सारे क्वेश्चंस या ये सारी इंफॉर्मेशन जो है डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन के अंदर होती है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल होता है सेंसस। जब सेंसस कलेक्ट किए जाते हैं तो उसमें इसी तरह की इंफॉर्मेशन जो है जनरली आती है, ठीक है, इसी तरह की इंफॉर्मेशन को जो है ऑब्टेन किया जाता है। बट जब हम Psychology के अंदर किसी ऐसी रिसर्च को कर रहे हैं जिसके अंदर किसी की पर्सनल इंफॉर्मेशन हमको चाहिए, तब हम उसके लिए डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट है इसमें आपका फिजिकल इंफॉर्मेशन। अब नाम से सजेस्ट कर रहा है जो आपके फिजिकल कंडीशंस के बारे में डेटा लेता है। आपकी फिजिकल कंडीशंस जो Psychology के अंदर होती है वो जनरली आपकी इकोलॉजिकल कंडीशन से रिलेटेड होती है, मतलब कि आप किस तरह के एरिया में रहते हो, क्या आप बहुत हिली एरियाज में रहते हो, क्या आप डेजर्ट एरियाज में रहते हो, क्या आप फॉरेस्ट एरियाज में रहते हो, आपकी इकोनॉमी किस तरह की है, ठीक है, मोड ऑफ इकोनॉमी आपकी किस तरह की है, आपके घर की किस तरह की कंडीशंस हैं, कितने रूम्स हैं आपके यहाँ पर, किस तरह की फैसिलिटीज आपके घर में अवेलेबल है, क्या आपके यहाँ पर एसी लगा है, क्या आपके यहाँ पर जो है किचन में पूरा मतलब किस तरह से सारा सेटअप जो है वो किया गया है, इन सारी चीज़ों के ऊपर। साथ ही साथ में आपके पड़ोसी कैसे हैं, आपका स्कूल, आप किस तरह से जो है ट्रांसपोर्टेशन, मतलब एक जगह से दूसरी जगह आप कैसे आ जा पाते हो, ये सारी फिजिकल इंफॉर्मेशन भी ऑब्टेन की जाती है। तो वो डिपेंड करता है कि किस तरह की इंफॉर्मेशन हमको चाहिए है, जिस तरह की हमको इंफॉर्मेशन चाहिए होती है हम डेटा उसी तरह का ऑब्टेन करते हैं। बस हाँ, उसके आसपास की जितनी भी चीजें होती हैं हम उन सबको रिलेट करते हैं। अब जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल आप किसी इंडिविजुअल के ऊपर रिसर्च कर रहे हो तो आप उसकी डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन भी लोगे, आप उसकी फिजिकल इंफॉर्मेशन भी लोगे, तो डिपेंड करता है आपको डेटा किस तरह का चाहिए। Then इसके बाद में फिजियोलॉजिकल डेटा। फिजियोलॉजिकल डेटा आपकी फिजियोलॉजी से रिलेटेड होता है। इसके अंदर जनरली क्या स्टडी किया जाता है, तो इसमें कुछ ऐसी स्टडीज होती हैं जहां पर आपकी फिजिकल, आपकी फिजियोलॉजिकल और आपका साइकोलॉजिकल डेटा कलेक्ट किया जाता है। फिजिकल में आ गया आप कहाँ कैसी कंडीशंस में रहते हो, आपकी इकोलॉजिकल कंडीशंस, फिजियोलॉजिकल अभी हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं और साइकोलॉजिकल डेटा आपका आपका एक्सपीरियंसेस, आपके बिहेवियर, ये सारी चीज़ों को लेके। तो जनरली फिजी फिजियोलॉजिकल जो डेटा होता है उसमें क्या सारी चीज़ें कलेक्ट की जाती है, कैसी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की जाती है, आपकी हाइट कितना है, आपका वेट कितना है, आपका लेवल ऑफ फटीग कितना है, आपकी जीएसआर, आपकी ईईजी, आपकी ब्लड ऑक्सीजन लेवल कितनी है, आप किस तरह कितना ज़्यादा कितने टाइम में रिएक्ट करते हो, आप कितने घंटे सोते हो, आप जितने भी टाइम पर सोते हो तो आपका अमाउंट ऑफ सलाइवेशन कितना होता है, आप किस तरह के सपने देखते हो, ठीक है, ये सारी चीज़ें आती हैं आपके फिजियोलॉजिकल डेटा के अंदर। और जब हम साइकोलॉजिकल इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं तो उसमें आपकी Psychology से रिलेटेड इंफॉर्मेशन, जैसे कि आप कितने ज़्यादा इंटेलिजेंट हो, आपकी पर्सनालिटी कैसी है, आपका इंटरेस्ट वैल्यूज, आपको क्या क्या सारी चीज़ें करना पसंद है, आप कितने ज़्यादा क्रिएटिव हो, आपके इमोशंस कैसे हैं, आपके मोटिवेशंस कैसे हैं, आपको कौन सी चीज़ें मोटिवेट करती हैं, आपके क्या अपने इल्यूजन्स हैं, हेल्यूसिनेशंस हैं आपके, मतलब ये सारी चीज़ें जो होती हैं। और इसी के साथ साथ में आपका कॉन्शियसनेस लेवल, आपके अपने सब्जेक्टिव एक्सपीरियंसेस एक्सेट्रा, इन सारी चीज़ों को साइकोलॉजिकल इंफॉर्मेशन के अंदर कलेक्ट किया जाता है। तो जो हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे थे कि in psychology different types of data और इंफॉर्मेशन आर कलेक्टेड, तो आप डिपेंड करता है, सारी चीजें किस पे डिपेंड करती हैं कि आपको किस तरह की रिसर्च करनी है, आपको जैसी रिसर्च करनी होगी आप डेटा भी वैसा ही कलेक्ट करोगे। तो ये जस्ट आपको कुछ ऐसे डेटा के जो है फॉर्म्स बता दिए कि इस तरह से डेटा भी कलेक्ट किया जाता है। इसके अलावा डेटा को कलेक्ट करने के बहुत सारे टूल्स होते हैं। डेटा अपने आप में बहुत तरीके का होता है, क्वालिटेटिव होता है, क्वांटिटेटिव होता है, जो हम इसी चैप्टर के अंदर सारा कुछ डिस्कस करेंगे। So the above information could be from the point of view of measurement somewhat crude. तो ये जो सारी इंफॉर्मेशन ये किन बेसिस पर है, मेजरमेंट के बेसिस पर, जहां आपको कुछ चीज, कुछ चीजों को मेजर करना है। हालांकि आप उसको मेजर करोगे तो क्रूड इंफॉर्मेशन भी आएगी, ऐसा नहीं कि बिल्कुल एग्जैक्ट रियलिटी निकल कर आएगी, बट एटलीस्ट आपके पास में इंफॉर्मेशन होगी, like in the form of categories. जैसे कोई चीज बहुत ज्यादा है, कोई चीज बहुत कम है, आपको किसी को रैंक प्रोवाइड करनी है, आपको फर्स्ट चीज ये है, सेकंड ये है, थर्ड ये है, तो इस तरह की चीजें जब आप करते हो, जब आप किसी तरह का मेजरिंग डेटा आपको चाहिए होता है, तो आप ऐसी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हो, that is your physiological, psychological, physical and उसी के साथ साथ में डेमोग्राफिक। तो इन सारे जो इंफॉर्मेशन के थ्रू हमको मेजरमेंट वाला डेटा जो होता है वो कलेक्ट होता है। Now we also obtain verbal reports, observation records, personal diaries, field notes, archival data, etc. Such type of information is analyzed separately using quantitative methods and you will also get the idea about this in later chapter. तो मतलब इसी चैप्टर के अंदर हम ऐसी क्वालिटेटिव वगैरह मेथड्स को भी यूज करेंगे। तो बहुत बार डेटा ऐसा भी कलेक्ट किया जाता है जहां पर कोई वर्बल रिपोर्ट है, आपके पास में किसी की कोई डायरी है, आपके पास में किसी तरह के कोई नोट्स हैं, कोई आर्चीव डेटा है, तो आप उसको पढ़ के भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो। अब जैसे फॉर एग्जांपल मान लो, मान लो एक बात मान लो कि आपको गांधी जी के ऊपर किसी तरह की कोई रिसर्च करनी थी, आपको गांधी जी के किसी एक एग्जांपल दे रही हूँ, हाँ सिर्फ एक एग्जांपल दे रही हूँ, इसको Psychology से रिलेट मत करना। तो जैसे मान लो आपको गांधी जी के कोई आइडियाज थे, उसके ऊपर आपको रिसर्च करनी है। अब ऑब्वियसली पॉसिबल नहीं है ना कि अभी तो हम डायरेक्टली गांधी जी से पूछ नहीं सकते तो हम क्या रिसर्च को अपनी खत्म कर देंगे, ऑब्वियसली ऐसा नहीं होगा।
उन पर लिखी हुई जो बुक्स होंगी, उनके जहां पर आइडियाज होंगे, जहां पर उनसे रिलेटेड सारी चीजें होंगी, हम उसको पढ़ने के बाद में, हो सकता है उनसे, उनकी कोई डायरी हो जिसको पढ़ के हम इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जाती है। उसमें डिपेंड करता है आप कौन सी, मतलब आपकी क्वालिटेटिव मेथड जो है उसके अंदर यूज की जाती है, क्वालिटी को उसमें यूज किया जाता है। ये सारी चीजों को भी हम आगे आने वाले चैप्टर्स के अंदर जो है, मतलब लेक्चर इसी चैप्टर के अंदर डिस्कस करेंगे। क्लियर है ये आया यहाँ तक समझ में? सो बेसिकली आपको इस एक लेक्चर के अंदर नेचर ऑफ साइकोलॉजिकल डेटा बताया गया था कि जो Psychology का डेटा होता है आप उसको किस तरह से यूज करते हो या उसके क्या सारे फॉर्म्स होते हैं या इन शॉर्ट उसके क्या सारे फीचर्स होते हैं। तो अगर अभी तक नोट कर लिया है तो ठीक है, नहीं किया है तो एक बार और देख लो कि किस तरीके से आपको जो है नोट्स वगैरह बनाने हैं, कैसे आप साइकोलॉजिकल डेटा को समझ सकते हो। सबसे पहली चीज तो ये दूसरी साइंसेस के डेटा से डिफरेंट होता है और दूसरी तरफ इसका नेचर जो इसके फीचर्स होते हैं वो अलग होते हैं। तो जैसे सबसे पहला कि वैरायटी ऑफ इंफॉर्मेशन, यहाँ आपके पास में बहुत सारे सोर्सेज हैं, ठीक है, आपके पास में बहुत सारे सोर्सेज होंगे, आपके पास में बहुत सारी मेथड्स होंगी, आपके पास में बहुत सारे टूल्स होंगे जिसके थ्रू आप बहुत सारी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर सकते हो। तो सबसे पहली चीज तो यही होती है। दूसरा, इंपॉर्टेंट इनपुट टू फॉल्सिफाई और वेरीफाई हाइपोथेसिस। आपका जो हाइपोथेसिस आप बनाओगे वो सही होगा या वो गलत होगा, इसे प्रूफ करने के लिए डेटा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल होता है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इनपुट होता है। और Psychology में डेटा की इंपॉर्टेंस आपको आई होप सो अभी क्लियर हो गई होगी कि कितना ज्यादा डेटा जो है वो psychological enquiry के अंदर हेल्पफुल होता है। थर्डली, नॉट इंडिपेंडेंट एंटिटीज। आप जो डेटा होता है वो किसी भी तरीके से इंडिपेंडेंट एंटिटी नहीं हो सकता और वो दूसरे वेरिएबल्स के ऊपर हमेशा से डिपेंडेंट होता है। तो उसके अंदर आपका सोशल कंटेक्स्ट, आपका अपना फिजिकल कंटेक्स्ट, साथ ही साथ में आपका बिहेवियर किस तरीके का है, आपके अपने एक्सपीरियंसेस किस तरीके के हैं, आपका मेंटल प्रोसेसेस, इन सारी चीजों को ध्यान में रखकर फिर हम जो है डेटा को कलेक्ट करते हैं। तो जैसे मैंने अभी आपको बताया, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स दिए थे कि आप किसी पर्सन की, कोई पर्सन स्ट्रेस में आप उसके ऊपर रिसर्च कर रहे हो तो आप उसके इस मेंटल प्रोसेस को समझने के लिए उसकी सोसाइटी, उसकी इकोलॉजी, उसका फिजिकल एनवायरनमेंट, उसका अपना फिजियोलॉजिकल जो डेटा होगा, उन सारी चीजों को कलेक्ट करोगे तब जाके आप किसी कंक्लूजन पर पहुंच पाओगे। अगर फॉर एग्जाम्पल आप मान रहे हो कि कोई पर्सन स्ट्रेस में है और आप सिर्फ और सिर्फ उसकी फिजियोलॉजिकल जो सारा इंफॉर्मेशन है उसको कलेक्ट करके कि वो जो पर्सन है उसका किस तरीके से सारा सिस्टम काम करता है, क्यों वो स्ट्रेस में है, तो वो आपका साइकोलॉजिकल जो है आपको कंक्लूजन तक नहीं पहुंच पाएगा। तो इसीलिए हम यहाँ पर इंडिपेंडेंट एंटिटीज जो होती हैं, मतलब जो सारी डिपेंडेंट एंटिटीज होती हैं, उनको भी ध्यान में रखते हैं। तो साइकोलॉजिकल डेटा इंडिपेंडेंट एंटिटी नहीं होता है।
Fourthly, not speak itself, inferences to be made. Psychological data खुद से नहीं बोलता, खुद से नहीं बोलता इन शॉर्ट कि मतलब रियलिटी को जो है psychological data अपने आप से नहीं बोलता। इस रियलिटी को पता लगाने के लिए हमको इन्फ्रेंसेस बनाने होते हैं, हमको अपने आप से उस डेटा को पूरा रिसर्च करना होता है, उसके ऊपर एनालिसिस बनाने होते हैं, हाइपोथेसिस को प्रूव करना होता है, तब जाके हम रियलिटी पर पहुंच पाते हैं। सो बेसिकली जो डेटा होता है उसको किस तरह से कलेक्ट किया जाता है या किस तरीके से रिसर्च की जाती है, अगर हम इसको देखें तो सबसे पहले तो हम एक प्रॉब्लम को कंसेप्चुलाइज करते हैं। हमारे पास में एक टॉपिक होता है, एक थीम होती है जिसके ऊपर हम रिसर्च करेंगे। इसके बाद में डेटा को कलेक्ट करना, इसके बाद में हम क्या करते हैं, डेटा को कलेक्ट करते हैं। अब डेटा कलेक्ट करने के लिए सारा कुछ बता दिया, मेथड्स होते हैं, टूल्स होते हैं, पार्टिसिपेंट्स होते हैं, प्रोसेस होते हैं, डेटा कलेक्ट कर लिया, यहां तक हो गया सारा कुछ। इस बीच में हमने एक हाइपोथेसिस बनाया था, अब इस हाइपोथेसिस को हमको प्रूफ करना है, तो उसके लिए हमने ये जितना भी डेटा कलेक्ट किया है हम इसको क्या करेंगे, एनालाइज करेंगे। एनालाइज मतलब हम इसको समझेंगे, इसको पढ़ेंगे, एग्जैक्टली ये डेटा क्या कहना चाह रहा है उसके लिए हम इन्फ्रेंसेस बनाएंगे और फिर उसके बाद में हम बताएंगे कि ये जो हमारा हाइपोथेसिस हमने बनाया था ये नल है या इसको हम वेरीफाई कर पा रहे हैं। जब ये सारी चीज़ें हो जाती हैं तब इसके बाद में हम क्या करते हैं, हम किसी कंक्लूजन पर पहुंच पाते हैं। हम क्या करते हैं, किसी कंक्लूजन पर पहुंच पाते हैं। और मान लो हमारा हाइपोथेसिस गलत हो गया तो क्या करेंगे, रिवाइज करेंगे वापस से रिसर्च को। सो बेसिकली इस एक पूरे प्रोसेस के थ्रू रिसर्च की जाती है। और इन सारी चीजों में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है डेटा को कलेक्ट करना। अगर आप बैठ गए हो रिसर्च करने के लिए तो डेटा आपके पास में होना चाहिए। अगर आपके पास में डेटा नहीं है, मान लो आप ये स्टेप छोड़ दो, आपके पास में डेटा ही नहीं है, तो क्या करोगे, काय की प्रॉब्लम, काय का हाइपोथेसिस, किस एक चीज को एनालाइज करोगे अगर डेटा ही नहीं मिला तो। तो डेटा मिलना जो होता है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और Psychology में डेटा की इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है। अब जब हम हमारे नेक्स्ट लेक्चर्स पर आएंगे तो हम उससे रिलेटेड, मतलब इसी चैप्टर के अंदर हम उससे रिलेटेड जो है डेटा कैसा होता है, डेटा के अंदर कौन कौन सी मेथड्स, कौन कौन से टूल्स जो है वो यूज कर सकते हैं, फिर डेटा जो होता है वो क्वालिटेटिव है, क्वांटिटेटिव है, इन सारी चीजों को डिटेल में डिस्कस करेंगे। मेथड्स ऑफ psychological data को भी हम जो है डिटेल में समझेंगे कि कौन कौन सी मेथड्स के थ्रू जो है डेटा कलेक्ट किया जाता है, कैसे रिसर्च की जा सकती है। क्लियर है, यहां तक आया समझ में? I hope so. इतने जो हमने सारे टॉपिक्स पढ़े इसके अंदर कोई डाउट नहीं होगा और जितने भी लेक्चर्स अभी तक कंप्लीट कर लिए हैं वो सारे आपने देख लिए होंगे। स्टिल कोई भी डाउट है, कोई भी सजेशन है, कोई भी एग्जाम्पल है जो हमारे साथ में शेयर करना चाहते हो तो फटाक से कमेंट सेक्शन में बता दिया करो, मैं आपके सारे डाउट्स को वहां पर भी आंसर कर दूंगी। क्लियर है? सो आई होप सो सब कुछ क्लियर है। तो अब हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। बस जाते जाते एक और छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको देते जाऊं कि आपको Magnet Brains की वेबसाइट को कैसे एक्सेस करना है। तो सारे लेक्चर्स आपको यूट्यूब पर मिल ही जाते हैं, साथ ही साथ में आपको Magnet Brains का ऐप चाहिए तो वो भी आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। अभी इसके बाद में आपको चाहिए कि मुझे सब कुछ, सारे लेक्चर, सारे जो कोर्स है, पूरी class wise, book wise, chapter wise sequence में मिल जाए और मुझे कोई भी दिक्कत ना हो ढूंढने में, तो बहुत ही छोटा सा काम आपको करना है। बस आपको गूगल पे जाना है, एंटर करना है W W W dot Brains dot com. आप जैसे ये एंटर करोगे ये Magnet Brains एजुकेशन प्लेटफॉर्म आपके सामने ओपन होगा। स्क्रॉल करोगे देखोगे यहाँ पर सभी क्लासेस के सभी कोर्सेज के वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल हैं। आपको जो भी क्लास जो भी कोर्स पढ़ना है बस उस पर क्लिक करना, उससे रिलेटेड सारे सब्जेक्ट वाइज वीडियोस आ जाएंगे। स्क्रॉल करोगे और भी वीडियोस देखने को मिलेंगे, सभी के नीचे वॉच नाउ का बटन है। आपको जो भी सब्जेक्ट स्टडी करना है वॉच नाउ पे क्लिक किया, उससे रिलेटेड चैप्टर वाइज वीडियोस आएंगे। चैप्टर पे क्लिक करोगे सारे सब टॉपिक्स आ जाएंगे, सभी के आगे वॉच नाउ है। आपको जो भी टॉपिक, जो भी सब्जेक्ट, जो भी चैप्टर, जो भी पढ़ना है जस्ट वॉच नाउ पे क्लिक किया और ये वीडियो ओपन। अब यहां से आपको नेक्स्ट वीडियो देखना है, नेक्स्ट वीडियो पे क्लिक करो, ये नहीं देखना है कुछ और देखना है, यहाँ से कैंसिल कर दो। सो, बहुत ही इजीली आप Magnet Brains की वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हो। यहाँ आपको मिलती है हंड्रेड परसेंट फ्री ऑनलाइन एजुकेशन बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के। जी हाँ, यहाँ पर आपको कोई पेमेंट नहीं करना, कोई कूपन नहीं खरीदना, किसी तरह का कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, सब कुछ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है with quality content and best of the teachers. So I hope so आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। तो फटाफट अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को भी बता दो Magnet Brains के बारे में, ताकि वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री ऑनलाइन एजुकेशन को एक्सेस कर सके। और अब हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। बस ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you very much.